ओम श्री साइनाथाय नमहा अध्याय तेईस प्रारम बक्रे की वली लगे मांगने जब साइनिश काम अच्छरज में सब भक्त पड़े कौन करे ये काम इस अध्याय में योग और प्याज शामा की सर्प दंश से मुक्ती विशुची का अर्थात हैजा निवारनार्थ नियमू का उल्लंगन गुरु भक्ती की कठिन परिक्षा इन सब विशों की कथा सुनेंगे सबसे प्रथम प्रस्तावना वस्तुतह मनुष्य त्रिगुण में तीन गुण अर्थात सत्व रज तम है तथा माया के प्रभाव से ही उसे भासित होने लगता है कि मैं शरीर हूँ दैहिक बुद्धी के आवरण के कारण ही वह ऐसी धारणा बना लेता है कि मैं ही करता और उपभोग करने वाला हूँ और इस प्रकार वह अपने को अनेक कष्टों में स्वयम फंसा लेता है फिर उसे उससे छुटकारे का कोई मार्ग नहीं सूजता मुक्ति का एक मातर उपाय है गुरू के श्री चरणों में अटल प्रेम और भक्ति सबसे महान अभिनाय करता भगवान साई ने भक्तों को पूर्ण आनंद पहुँचा कर उन्हें निज स्वरूप में परिवर्तित कर लिया है उपर्युक्त कारणों से हम साई बाबा को इश्वर का ही अवतार मानते हैं परंतु वे सदा यही कहा करती थे मैं तो इश्वर का दाज हूँ अवतार होते हुए भी मनुष्य को किस प्रकार आचरण करना चाहिए तथा अपने वर्ण के करतव्यों को किस प्रकार निबाह न चाहिए इसका उधारण उन्होंने लोगों के समक्ष प्रस्तुत किया जो सब जड़ और चेतन पदार्थों में इश्वर के दर्शन करता हो उसको विनैशीलता ही उप्युक्त थी उन्होंने किसी की उपेक्षा या अनाधर नहीं किया वे सब प्राणियों में भगवत दर्शन करते थे उन्होंने ये कभी नहीं कहा कि मैं अनलहक हूँ वे सदा यही कहते थे कि मैं तो यादे हक हूँ अल्ला मालिक सदा उनके होटों पर था हम अन्य संतों से परिचित नहीं हैं और ना हमें ग्यांत है कि वे किस प्रकार आचरण किया करते हैं अथवा उनके दिन चर्या इत्यादी क्या है। इश्क्रपा से केवल हमें इतना ही ज्यांत है कि वे अज्यान और बद्ध जीवों के निमित स्वयम अवतीरण होते हैं। शुब कर्मों के परिणाम स्वरूप ही हम में संतों की कथाएं और लीलाएं श्रवन करने की इच्छावत पन्न होती है। अन्य था नहीं। अब हम मुख्य कथा पर आते हैं। पहली कथा योग और प्याज। एक समय कोई एक योगा भ्यासी नाना सहेब चांदोरकर के साथ शिरडी आया। उसने पातंजली योग सुत्र तथा योग शास्तर के अन्य ग्रंथों का विशेश अध्यन किया था। परन्तु वह व्याबाहरिक अनुभव से वंचित था। मन एकाग्र न हो सकने के कारण वह थोड़े समय के लिए भी समाधी न लगा सकता था। यदि साई बाबा की कृपा प्राप्त हो जाए तो उनसे अधिक समय तक समाधी अवस्था प्राप्त करने की विधी ग्यांत हो जाएगी। इस विचार से वह शिरड़ी आया और जब मस्जिद में पहुँचा तो साई बाबा को प्याज सहित रोटी खाते देख उसे ऐसा विचार आया कि ये कच्छी प्याज सहित सूखी रोटी खाने वाला व्यक्ति मेरी कठिनाईयों को किस प्रकार हल कर सकेगा। साई बाबा अंतर ग्यान से उसका विचार जानकर तुरंत नाना साहिब से बोले ओ नाना जिसमें प्याज हजम करने की शक्ति है उसको ही उसे खाना चाहिए अन्यको नहीं। इन शब्दों से अत्यंत विस्मित होकर योगी ने साई चरणों में पूर्ण आत्म समर्पन कर दिया। शुद्ध और निश्कपट भाव से अपनी कठिनाईयां बाबा के समक्ष प्रस्तुत करके उन से उनका हल प्राप्त किया। और इस प्रकार संतुष्ट और सुखी होकर बाबा के दर्शन और उदी लेकर वह शिरडी से चला गया। आईए अब शामा की सर्प दंश से मुक्ति कैसे हुई इस कथा को श्रौण करें। कथा प्रारंभ करने से पूर्व हिमाडपंत लिखते हैं कि जीव की तुलना पालतू तोते से की जा सकती है क्योंकि दोनों ही बद्ध हैं। एक शरीर में तो दूसरा पिंजडे में। दोनों ही अपनी बद्धावस्था को श्रयसकर समझते हैं। परन्तु यदि हरी कृपा से उन्हें कोई उत्तम गुरु मिल जाए और वह उनके ज्ञान चक्षु खोलकर उन्हें बंधन मुक्त कर दे तो उनकी चेतना कस्तर उच्च हो जाता है। जिसकी तुलना में पूर्व संकीरन स्थिती सर्वता तुच्छ ही थी। गत अध्याय में किस प्रकार श्री मिरीकर पर आने वाले संकट की पूर्व सूचना देकर उन्हें उससे बचाया गया इसका वरण किया जा चुका है। पाठक वरंद अब उसी प्रकार की एक और कथा श्रवन करें। एक बार शामा को विश्धर सर्प ने उसके हाथ की उंगली में डस लिया। शामा मस्जिद की ओर ही दोड़ा अपने विठोबा श्री साई बाबा के पास। जब बाबा ने उन्हें दूर से आते देखा तो वे जड़कने और गाली देने लगे। वे क्रोधी थोकर बोले के अरी ओ नादान कृतक्न बबमन उपर मत चड़ सावधान यदी ऐसा किया और फिर गर्जन करते हुए बोले हट दूर हट नीचे उतर। श्री साई बाबा को इस प्रकार अत्यंत क्रोधी देख शामा उल्जन में पड़ गया और निराश हो कर सोचने लगा कि केवल मस्जिद ही तो मेरा घर है और साई बाबा मात्र असहायों के आश्रय दाता हैं औ और जब वे ही इस प्रकार मुझे यहां से भगा रहे हैं तो मैं अब किसकी शरण में जाओं। उसने अपने जीवन की आशा ही छोड़ दी और वहीं शान्ती पूर्वक बैठ गया। थोड़े समय के पश्चात जब बाबा पूर्ववत शान्त हुए तो शामा उपर आकर उनकी समीप बैठ गया। तब बाबा बोले। डरो नहीं तिल मात्र भी चिन्ता मत करो। दयालू फकीर तुम्हारी अवश्य रक्षा करेगा। घर जाकर शान्ती से बैठो और बाहर ना निकलो। मुझ पर विश्वास कर निर्भय होकर चिन्ता त्याग दो। उन्हें घर भिजवाने के पश्चात ही पीछे से बाबा ने तात्या पाटिल और काका सहेब दीक्षित के द्वारा यह कहला भेजा कि वह इच्छानु साल भोजन करें, घर में टहलते रहें, लेटे नहीं और न शयन करें। कहने की आवश्यक्ता नहीं के आदेशों का अक्षरा शहप पालन किया गया और थोड़े समय में ही वे पूर्ण स्वस्त हो गए। इस विशय में केवल यही बात स्मरण योग्य है कि बाबा के शब्द हट दूर हट नीचे उतर शामा को लक्ष करके नहीं कहे गए थे। जैसा कि उपर से प्रतीत होता है वरन उस साप और उसके विश के लिए ही ये आग्या थी। अर्थात शामा के शरीर में विश न भैलाने की आग्या थी। अन्य मंत्र शास्त्रों के विशेशग्यों की तरह बाबा ने किसी मंत्र या मंत्रोक्त चावल या जल आदी का प्रयोग नहीं किया। इस कथा और इसी प्रकार की अन्य कथाओं को सुनकर साई बाबा के चरणों में यह द्रड विश्वास हो जाएगा कि यदि माया युक्त संसार को पार करना हो तो केवल केवल और केवल शरी साई चरणों का रिदय में ध्यान करो। आईए हैजा महामारी अर्थात विशुचिका की कथा सुने। कोई भी बकरे की बली न दे। इन आदेशों का उलंगन करने वाले को मुखिया और पंचों द्वारा दंड दिया जाएगा। बाबा तो जानते ही थे कि यह सब केवल अंध विश्वास ही है और इसी कारण उन्होंने पंचों के आदेशों की कोई चिंता न की। जब यह आदेश लागू थे तब ही एक लकड़ी की गाड़ी गाओं में आई। सब को ग्यात था कि गाओं में लकड़ी का अधिक अभाव है। फिर भी लोग उस गाड़ी वाले को भगाने लगे। यह समाचार कहीं बाबा के पास पहुँच गया। तब वे स्वयम वहाँ आये और गाड़ी वाले से गाड़ी मस्जिद में ले चलने को कहा। बाबा के विरुद्ध कोई चूं चपाट तक भी न कर सका। यथार्थ में उन्हें धूनी के लिए लकड़ीयों की अत्यंत आवश्यक्ता थी। और इसलिए उन्होंने वहगाड़ी मोल ले ली। एक महान अगनी होत्र की तरह उन्होंने जीवन भर धूनी को चैतन्य रखा। बाबा की धूनी दिन रात प्रज्वलित रहती थी। और इसलिए वे लकड़ियां एकत्रित करके रखते थी। बाबा का घर अर्थात मस्जिद सब के लिए सदैव खुली थी। उसमें किसी ताले चाभी की आवश्यक्ता न थी। गाउं के गरीब आगमी अपने उप्योग के लिए उसमें से लकड़ियां निकाल भी ले जाया करते थी। परन्तु बाबा ने इस पर कभी कोई आपत्ती न की। बाबा तो संपूर्ण विश्व को ईश्वर से ओत प्रोत देखते थी। इसलिए उनमें किसी के प्रती ग्रिणा या शत्रुता की भावना न थी। पूर्ण विरक्त होते हुए भी उन्होंने एक साधारण ग्रहस्त कासा उधारण लोगों के समक्ष प्रस्तुत किया। आईए अब सुनते हैं गुरु भक्ती की कठिन परिक्षा का प्रसंग। अब देखिए दूसरे आदेश की भी बाबा ने क्या दशा की। वह आदेश लागू रहते समय कोई मस्जिद में एक बक्रा बली देने लाया गया। वह अत्यंत दुर्बल, बूढ़ा और मरने ही वाला था। उस समय माले गाउं के फकीर पीर महमत उर्फ बड़े बाबा भी उनके समीब ही खड़े थे। बाबा ने उन्हें बक्रा काट कर बली चड़ाने को कहा। श्री साई बाबा बड़े बाबा का आदर किया करते थे। इस कारण वे सदैव उनके दाहीनी ओर ही बैठा करते थे। सबसे पहले वे ही चिलम पीते और फिर बाबा को देते। बाद में अन्य भागतों को। जब दोपहर को भोजन परोस दिया जाता तब बाबा बड़े बाबा को आदर पूर्वक बुला कर अपने दाहीनी ओर बिठाते और तब साब भोजन करते। बाबा के पास जो दक्षना एकत्रित होती उसमें से वे पचास रुपे प्रते दिन बड़े बाबा को दे दिया करते थे। जब वे लोटते तो बाबा भी उनके साथ सो कदम तक जाया करते थे। उनका इतना आदर होते हुए भी, जब बाबा ने उनसे बकरा काटने को कहा, तो उन्होंने अस्विकार कर स्पष्ट शब्दों में कह दिया कि बली चड़ाना व्यर्थ ही है, तब बाबा ने शामा से बकरे की बली के लिए कहा, वे राधा कृष्ण माई के घर जाकर एक चाक वापस मंगवा लिया, अब शामा दूसरा चाकू लाने के लिए गए, किन्तु बड़ी देर तक मस्जिद में न लोटे, तब काका सहब दीक्षित की बारी आई, वह सोना सच्चा तो था, परन्त उसको कसोटी पर कसना भी अत्यंत आवश्चक था, बाबा ने उनसे चाकू लाकर बकरा काटने को कहा, वे साथे वाडे से एक चाकू ले आए, और बाबा की आज्या मिलते ही काटने को तियार हो गए, उन्होंने पवित्र ब्रह्मन वन्षु में जन्म लिया था, और अपने जीवन में वे बली कृति जानते ही न थे, यद्यपी हिंसा करना निंदनी है, फिर भी वे बकरा काटने के लिए उद्यत हो गए, सब लोगों को आश्चर था कि बड़े बाबा एक यवन होते हुए भी बकरा काटने को सहमत नहीं है, और यह एक सनातन ब्रह्मन बकरे की बली देने की तयारी कर रहा है, उन्होंने अपनी धोती उपर चढ़ा, जार क्या कर रहे हो, ठीक है, मारो, जब उनका हाथ नीचे आने ही वाला था, तब बाबा बोले, ठेहरो, तुम कितने दोष्ट हो, ब्रामन होकर तुम बकरे की बली दे रहे हो, काका सहिब चाकु नीचे रखकर बाबा से बोले, आपकी आज्यां ही हमारे लिए सब कुछ है देवा, हमें अन्य आदेशों से क्या, हम तो केवल आपका ही सदैव स्मरण तथा ध्यान करते हैं, और दिन रात आपकी आज्यां का ही पालन किया करते हैं, हमें ये विचार करने की आवश्यक्ता नहीं, कि बकरे को मारना उचित है या अनुचित, और न हम इसका कारण ही जानना चाहते हैं, हमारा करतव और धर्म तो नेसंकोच होकर गुरु की आज्यां का पूर्ण तह पालन करने में हैं, तब बाबा ने काका साहिब से कहा, मैं स्वयम ही बली चड़ाने का कारी करूँगा। तब ऐसा निश्यत हुआ कि तकीय के पास जहां बहुत से फकीर बैठते हैं, वहां चल कर इसकी बली देनी चाहिए। जब बक्रा वहां ले जाय जा रहा था, तब ही रास्ते में गिर कर बक्रा मर गया। भक्तों के प्रकार का वरणन कर श्री हिमाडपंत यह अध्याय समाप्त करते हैं। भक्त तीन प्रकार के हैं। एक उत्तम, दो मध्यम, और तीन साधार। प्रथम श्रेणी के भक्त वे हैं, जो अपने गुरु की इच्छा पहले से ही जानकर अपना करतव विमान कर सेवा करते हैं। द्वितिय श्रेणी के भक्त वे हैं, जो गुरु की आग्या मिलते ही उसका तुरंत पालन करते हैं। और तृतिय अश्रेणी के भक्त वे हैं, जो गुरु की आज्या सदैव टालते हुए, पगपग पर तृति किया करते हैं। भक्त गण यदि अपनी जागरित बुद्धी और धैर्य धारण कर द्रडविश्वास स्थिर करें, तो निस संदेह उनका आध्यात्मिक देज उनसे अधिक दूर नहीं है। श्वासो छ्वास का नियंत्रन, हठ योग या अन्य कठिन साधनाओं की कोई आवशक्ता नहीं है। जब शिष्य में उपर्युक्त गुणों का विकास हो जाता है और जब अग्रिम उपदेशों के लिए भूमी का तयार हो जाती है, तब ही गुरु स्वयम प्रगट होकर उसे पूर्णता की ओर ले जाते हैं। अगले अध्याय में बाबा के मनोरंजक हास्य विनोद के संबंद में चर्चा करेंगे। अग्या का रखे हर दम पूरा ध्यान। अग्यान। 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 अग्यान।